वेल्कम बैक टो मैं चैनल मैं हुश्वेता और आज में लिकाए हूँ एक ऐसा पैक जो बहुत ही ज़्यादा शाइनिंग और ग्लूइंग स्किन देगा तो फ्रेंस इंस्टेंट सा रिजल्ट देता है चेहरे में बहुत ही ज़्यादा चमक लाता है और इसे आप कभी भी बन बना के लगा सकते हैं अगर आपको लगे आपका चाहरा डल है शाइन नहीं यह बिलकूल फीका सा है तो अब इसे इंसटेन बना बना कर लगा सकते हैं इसमें जो भी अन्गिडि הזה इंड जादा हैं सधारन से हैं very simple से हैं अपने ही किछन में मिल जाते हैं बहुत ही आसानी से और फ्रेंस कभी भी अगर आपको पार्टी में जाना हो फंक्शन में जाना हो आप तुरंती से लगा सकते हैं एक घंटा पहले आप लगा लीजे और देखेंगे इसके बाद अगर आप दोने के बाद मेकप करेंगे बहुत ही जादा आपसका स्किन बिल्कुल शाइनिंग करे तो फ्रेंस चैली लेट्स स्टार्टी तो फ्रेंस इसके लिए हमें लगेगा one tablespoon के बराबर rice flour, बारिक पिसा हुआ चावल खाटा और साथ में वेसमें ऐट करूंगी one four tablespoon के बराबर coffee powder हनी एट करना है अराउंड वन टीस्पून के बराबर रोज वाटर एट करेंगे तो रोज वाटर इतना एट करना है कि एक अच्छा सा स्मूध सा पैक बन जाए और फ्रेंड्स अगर ये बज जाता है आप इसके आइस क्यूब बना के रख सकते हैं इसे हफ़ते में दो से ती पैक नाइट में अगर लगाया जाए तो उसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा आता है क्योंकि नाइट में स्कीन बहुत अच्छे से रीजिवनेट करता है ब्रीध करता है तो पैक का असर और भी अच्छे से होता है इसके बाद आपको कोई भी सोप बगेरा नहीं उसकरना ह है तो जब आप यह पैक लगाए उससे पहले ही आप कोई भी फेस वास यूज कर लीजेगा आपका फेस बिल्कुल क्लीन होना चाहिए तो मैंने फेस पे कुछ भी नहीं लगाया है डायरेक्ट इससे अप्लाई करती हूँ और फ्रेंस इसमें जो हमने कॉफी पाउडर दिय है इसमें एकस फोलीएट होता है यह आपके सकीन से डेट सेल को रिमूब करता है इंस्टेंट से शाइनिग लेते आता है और जीनको पेंपलोज होता है उसे भी ऐंटि बैक्टिरियल प्रॉपरटी जो सकीन होताIS कार्ज ताक दब्ब्र को भी रिमूइब करता है, rice flour आपके skin को बहुत जादा shining देता है, exfoliate करता है, brightening का काम करता है, bleach करता है, इसमें आक Verme b히 e ничего bleach होता है जो instant result देता है, glowing shining effect देता है आपके चहरे में, honey में होता है antibacterial property जो भी bacteria आपके form करता पिंपल्स क्रेट करता है उसे यह रिमूफ करता है और साथ में स्कीन में बहुत ही अच्छा ग्लोइंग और यंगर लुक देता है स्कीन को स्मूथ करता है शाइनिंग देता है और आपका स्कीन बहुत जादा सॉफ्ट और सपल होता है और साथ में इसमें हमने अट किया है गुलाब चेल वो आपके स्किन को हाइडरेट करेगा नरिश करेगा ग्लोइंग कमप्लेक्शन देगा तो इन सब को अच्छे से आपको फेस पे लगा लेना है एकसेप्ट आइस के और इसे ड्राइ होने के बाद फ्रेंट्स इसे आफ्टर 20 मिनिट्स बाद ये ड्राइ हो चुका है और इसे किस तरह से रब करना है पहले पानी से वेट करना अपने फेस को और हलका सा स्क्रबिंग करते हुए आपको रिमूब करना है तो आप देख सकते हैं कम से कम 30 सेकंड के लिए मैंने इसे हलके हाथों से स्क्रबिंग कर लिया था पानी लगा के और फिर दूह लिया है आपको इसका इंस्टेंट रिजल्ट देखने को मिलेगा आप देख सकते हैं स्किन बहुत ही अच्छा सा शाइनिंग और स्मूध हो जाता है तो फ्रेंस इस तरह से आप भी फॉलो किजिए और इसे कोई भी लगा सकता है जिनको एक्नी है पिंपल्स है जिनके चैरे में डलने से संटैन है ब्लेमिशे दाग दबे सारा कुछ रिमूब करता है तो आपने देखा बहुत ही अच्छा सा इसका रिजल्ट आता है और स्कि तो बहुत ही अमेजिंग सा इसका रिजल्ट है तो ट्रस्ट में फ्रेंस शेयर कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा लाइब कीजिएगा बैल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि मेरा लेटिस नोडिफिकेशन आपको सबसे पहले में ले तो फ्रेंस मिलते है कोई लुट अरा टर और और बाइब।